हेलो फ्रेंड, नीटिंग डिज़ाइन में देखिए बहुत ही खूबसूरत प्यारा सा मैंने Flower Border Design बनाया है। आप अपने किसी भी sweater में, जैकेट पे, कार्डिगन पे बनाइए, कहीं भी इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत सी और प्यारी सी डिज़ाइन है। और इसी डिज़ाइन को आप फिर पूरे sweater में बनाना चाहते हैं तो दो या चार सिलाइयों के गैप के बाद फिर इसी डिज़ाइन को रिपीट कर सकते हैं। तो आइए हम इस डिज़ाइन को बनाना सीखते हैं। ये देखिए, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें सिक्सटीन सिक्सटीन के मल्टीपल फंदे चाहिए और प्लस वन कर दें तो ये डिज़ाइन सेट हो जाएगी। और इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आप पहले बॉर्डर बनाइए अपने हिसाब से फंदे डाल करके, और बॉर्डर बनाने के बाद ही हमारी ये डिज़ाइन स्टार्ट होगी। और यहाँ पे मैंने सिक्सटी फाइव फंदे लिए हैं जिसमें ये डिज़ाइन मैं आपको बना करके दिखाती हूँ। तो देखते हैं इस डिज़ाइन की फर्स्ट रो। तो इसमें सबसे पहले हमारा ब्लैक कलर आएगा। ये one two three four five six हमारे ये ब्लैक से हो गए। One two three four five फंदे ग्रीन। अब ब्लैक कलर से one two three four five और एक सिक्स। तो पहला वाला फंदा जो हमारा एक्स्ट्रा है उसे छोड़ देंगे। अब हम फाइव ब्लैक से लेकर सिक्स ब्लैक तक की डिज़ाइन को पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। और ये देखिए, जब मैंने इन्हीं फंदों को रिपीट किया है तो ये फाइव फंदे ग्रीन के बाद इलेवन फंदे हमारे ब्लैक के हैं, फिर फाइव ग्रीन। ये हमारी रो नंबर टू जिसमें ब्लैक कलर से वन टू थ्री फोर फंदे ब्लैक और अब यहाँ पे हमारा ग्रीन आएगा। One two three four five six seven eight nine फंदे green, one two three four हमारे ब्लैक से। अब इस पहले ब्लैक को छोड़ देंगे। थ्री ब्लैक से लेकर फोर ब्लैक तक की डिज़ाइन हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। यह हमारी रो थ्री है जिसमें ब्लैक कलर से वन टू थ्री फंदे ब्लैक, अब हमारा green one two three four green, one black, one green, One black, one, two, three, four green. अब हमारा ब्लैक कलर आएगा। वन, टू, थ्री फंदे ब्लैक की। ये एक डिज़ाइन हो गई। अब इस पहले ब्लैक को छोड़ करके टू ब्लैक से लेकर थ्री ब्लैक तक की डिज़ाइन हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। और ये देखिए, जब मैंने फिर इन्हीं फंदों को रिपीट किया है तो इस दो डिज़ाइन के बीच में अब हमारे फाइव फंदे ब्लैक कलर से बन गए हैं। ये देखिए, और ये हमारी रो नंबर फोर, इसमें हम ग्रीन फंदों को ग्रीन से और ब्लैक को ब्लैक सेम कलर करते हुए इस पूरी रो को बनाएंगे। ये देखिए, रो नंबर फाइव में इस ब्लैक को हमें ब्लैक से ही करना है। वन, टू फंदे ब्लैक और अब यहाँ पे हमारा green, one, two, three, four green, one, two फंदे ब्लैक। इस बीच वाले ग्रीन को वन हम ग्रीन से करेंगे, one, two black, one, two, three, four फंदे ग्रीन, वन, टू फंदे ब्लैक। अब इस पहले वाले ब्लैक को छोड़ करके वन ब्लैक से लेकर टू ब्लैक तक की डिज़ाइन हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये हमारी रो सिक्स, जिसमें सबसे पहले वन, टू फंदे black, one, two, three, four green, one black, one, two, three फंदे green, one black, one, two, three, four हमारे ग्रीन से, वन, टू ब्लैक। ये एक डिज़ाइन हो गई। अब इस पहले वाले ब्लैक को छोड़ देंगे, वन ब्लैक से लेकर टू ब्लैक तक की डिज़ाइन हम पूरी रो में रिपीट करेंगे। ये देखिए, रो सिक्स तक हमारी डिज़ाइन बन गई है और रो सिक्स में हर बार ये दो डिज़ाइन के बीच में थ्री फंदे यहाँ ब्लैक कलर से हैं। और ये रो सेवन में ब्लैक को हमें ब्लैक से करना है। वन, टू फंदे ब्लैक, वन, टू, थ्री फंदे green, one, two black, One, two, three green, one, two black, one, two, three हमारे ग्रीन से, वन, टू फंदे ब्लैक। और इस बार भी हमें पहले ब्लैक को छोड़ करके वन ब्लैक से लेकर इस टू ब्लैक तक की डिज़ाइन पूरी रो में बार बार रिपीट करना है। ये हमारी रो नंबर एट, जिसमें सबसे पहले वन हम ब्लैक से करेंगे और अब हमारा ग्रीन कलर से वन, टू, थ्री फंदे green, one, two black, one, two, three, four, five हमारे ब्लैक से, one, two black, one, two, three फंदे ग्रीन और वन हमारा ब्लैक। अब हम इस पहले ब्लैक को छोड़ करके थ्री फंदे ग्रीन से लेकर वन ब्लैक तक की डिज़ाइन पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। और अब यहाँ दो डिज़ाइन के बीच में सिर्फ वन हमारा ब्लैक कलर से है। और देखिए रो नंबर नाइन, इसमें पहले हमारा ब्लैक आएगा, वन, टू, थ्री, फोर, फाइव हमारे ब्लैक से। और अब यहाँ हमारा रेड कलर भी आ जाएगा, वन, टू फंदे red, one, two, three black, one, two red और आप ब्लैक कलर से one, two, three, four, five हमारे ब्लैक से। अब इस पहले ब्लैक को छोड़ देंगे, फोर ब्लैक से लेकर फाइव ब्लैक तक की डिज़ाइन हम पूरी रो में रिपीट करेंगे। और ये हमारी रो टेन है, जिसमें वन, टू, थ्री, फोर फंदे ब्लैक, वन, टू, थ्री, फोर हमारे रेड से, one black, one, two, three, four red, one, two, three, four हमारे ब्लैक से। और इस पहले वाले ब्लैक को हम छोड़ देंगे, थ्री ब्लैक से लेकर फोर ब्लैक तक डिज़ाइन हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये देखिए, जब मैंने फिर इन्हीं फंदों को रिपीट किया है तो यहाँ इस दो डिज़ाइन के बीच में हमारे सेवन फंदे ब्लैक कलर से हैं।
ये हमारी रो नंबर इलेवन है और इसमें हमें रेड फंदों को रेड से और ब्लैक को ब्लैक सेम कलर करते हुए इस पूरी रो को बनाना है। और ये देखिए, रो ट्वेल्व में वन, टू फंदे black, one, two red, one black, one, two red, अब ब्लैक कलर से वन, टू, थ्री हमारे ब्लैक से, वन, टू फंदे रेड। ये देखिए, टू रेड के बाद वन हमारा ब्लैक, वन, टू फंदे रेड, वन, टू हमारे ब्लैक से। ये एक डिज़ाइन हो गई। अब इस पहले ब्लैक को छोड़ करके वन ब्लैक से लेकर टू ब्लैक तक की डिज़ाइन हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये हमारी रो थर्टीन है, जिसमें सबसे पहले वन हम ब्लैक से करेंगे और अब हमारा red. One, two, three, four फंदे रेड, वन, टू, थ्री फंदे black, one red, one, two, three black, one, two, three, four हमारे रेड से और वन हम ब्लैक से करेंगे। अब हम इस पहले वाले ब्लैक को छोड़ करके फोर रेड से लेकर वन ब्लैक तक की डिज़ाइन पूरी रो में रिपीट करेंगे। ये देखिए, रो फोर्टीन में इस ब्लैक को वन ब्लैक करेंगे और इस फोर रेड को रेड से। वन, टू, थ्री, फोर हमारे रेड से, one black, one red, one, two, three फंदे black, one red, one black, one, two, three, four black, sorry ये फोर हमारे रेड से हो गए, वन हम ब्लैक से करेंगे। तो इस पहले वाले ब्लैक को छोड़ करके फोर रेड से लेकर वन ब्लैक तक की डिज़ाइन हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये हमारी रो फिफ्टीन, जिसमें वन, टू फंदे black, one, two red, one, टू, थ्री हमारे ब्लैक से, वन, टू, थ्री फंदे red, one, two, three black, one, two red, one, two हमारे ब्लैक से। तो ये देखिए एक डिज़ाइन हो गई। अब इस हम पहले ब्लैक को छोड़ करके वन ब्लैक से लेकर इस टू ब्लैक तक की डिज़ाइन पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये हमारी रो सिक्सटीन, जिसमें ब्लैक कलर से वन, टू, थ्री, फोर, फाइव फंदे black, one red, one black, one red, one black, one red, one black, one red. अब ब्लैक कलर से वन, टू, थ्री, फोर, फाइव हमारे ब्लैक से। तो ये देखिए वन ब्लैक वन रेड किया तो one, two, three, four, four बार एक एक फंदे हमारे रेड के आए हैं। और अब हम इस पहले वाले ब्लैक को छोड़ करके फोर ब्लैक से लेकर फाइव ब्लैक तक की डिज़ाइन पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। और ये देखिए जब मैंने इन्हीं फंदों को फिर रिपीट किया है तो अब बीच में हमारे नाइन फंदे ब्लैक कलर से हो गए हैं। और ये हमारी रो सेवनटीन जो रो फिफ्टीन की तरह बनेगी, और फिर मैं बना के भी दिखा रही हूँ। ये वन, टू फंदे ब्लैक, वन, टू हमारे रेड से, वन, टू, थ्री फंदे black, one, two, three red, one, two, three black, one, two हमारे रेड से, वन, टू फंदे ब्लैक। तो देखिए एक डिज़ाइन हो गई। अब इस पहले ब्लैक को छोड़ करके वन ब्लैक से लेकर इस टू ब्लैक तक की डिज़ाइन हम रिपीट करेंगे। ये देखिए रो एटीन में ये वन हम ब्लैक से करेंगे, वन, टू, थ्री, फोर हमारे red, one black, one red, वन, टू, थ्री फंदे black, one red, one black, one, two, three, four हमारे रेड से और वन हमारा ब्लैक। अब हम इस पहले ब्लैक को छोड़ देंगे, फोर रेड से लेकर वन ब्लैक तक की डिज़ाइन पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये हमारी रो नंबर नाइनटीन, जिसमें इस ब्लैक को वन ब्लैक करेंगे और इस फोर रेड को हमें रेड से करना है। वन, टू, थ्री, फोर फंदे रेड, वन, टू, थ्री फंदे ब्लैक, वन हमारा रेड से, वन, टू, थ्री फंदे ब्लैक। अब फिर हमारा red colour, one, two, three, four red और वन हमारा ब्लैक। तो ये एक डिज़ाइन हो गई। अब इस पहले ब्लैक को छोड़ करके फोर रेड से लेकर वन ब्लैक तक की डिज़ाइन हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये हमारी रो नंबर ट्वेंटी, जिसमें वन, टू फंदे black, one, two red, one black, one, two red, one, two, three फंदे black, one, two red, one black, one, two red, one, two हमारे ब्लैक से। अब हम पहले ब्लैक को छोड़ करके वन ब्लैक से लेकर टू ब्लैक तक की डिज़ाइन पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये हमारी रो नंबर ट्वेंटी वन है, जिसमें ब्लैक कलर से वन, टू, थ्री, फोर फंदे ब्लैक, वन, टू, थ्री, फोर हमारे रेड से, one black, one, two, three, four black, one, two, three, four फंदे ब्लैक के। अब हम इस पहले ब्लैक को छोड़ के थ्री ब्लैक से लेकर फोर ब्लैक तक की डिज़ाइन पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। और ये देखिए, जब मैंने इन्हीं फंदों को फिर रिपीट किया है तो अब दो डिज़ाइन के बीच में यहाँ पे सेवन फंदे हमारे ब्लैक कलर से हो गए हैं।
ये हमारी रो नंबर ट्वेंटी टू है। इसमें हमें रेड फंदों को रेड, ब्लैक को ब्लैक सेम कलर करते हुए इस पूरी रो को बनाना है। ये हमारी रो नंबर ट्वेंटी थ्री जो इस डिज़ाइन की आखिरी रो है और इसमें भी ये one two three four five फंदे ब्लैक, वन टू हमारे रेड से, वन टू थ्री फंदे ब्लैक, वन टू फंदे रेड, अब ब्लैक कलर से वन टू थ्री फोर और एक फाइव। अब हम पहले ब्लैक को छोड़ करके फोर ब्लैक से लेकर फाइव ब्लैक तक की डिज़ाइन को पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये देखिए ट्वेंटी थ्री रो में मेरी कितनी खूबसूरत फ्लावर बॉर्डर की डिज़ाइन बन के आ गई। बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन। मेरा ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके बताइए कि ये डिज़ाइन आपको कैसी लगी। तो आइए हम इस डिज़ाइन का ग्राफ भी देखते हैं।